आप देख सकते हैं कि जो रॉकेट हैं इनका साइस कम हो रहा है और ये वाले एरिया बहुत ज़्यादा हो गया है और होट होने की वज़ा से हॉट एर इस लाइटर देन कोल्ड एर हो पढ़ाएं कम सिखाएं ज्यादा जो आज हम साइस एक्टिविटी करने जा रहे हैं उसका बनाएंगे ठीक है तो सबसे पहले इसका में जो थेड है यह उतार देता हूँ थेड को उतारने की बाद आप देख सकते हैं चोटी स्टेपल पिन है इसको भी रिमूफ कर देते हैं यहां से हमें एक्चली यह जो वाइट पेपर है मैं इसमें से टी निकाल देता हूँ ती कर देने के बाद मैं इसको टेबल के ऊपर इसरा रख लूँगा और इस एक्टिविटी को करने के लिए अडर्ड सूपरवियन रिक्वाइड है क्योंकि अब मैं इसको उपर से बर्न करने लागा हूँ ठीक है मैंने इसरा के और भी कुछ रॉकिट बना के रखे हूए है मै यह अब देख सकते हैं मैं भी इन रॉकिट्स को भी टेबल के ऊपर रख लेते हैं मैंने आप से कहा था कि चाय भी पीएंगे और रॉकिट भी उराएंगे अब मैं यह जो रॉकिट्स आपके सामने इनको उपर से जलाने लगा हूँ कि अब देख सकते हैं कि जो रॉकिट्स है इनका साइस कम हो रहा है और यह वह एरिया बहुत ज़ादा हॉट हो गईया और हॉने की वजा से हॉट एर इस लाइटर देन कोल्ड एर हमारे रॉकिट्स क्रंट्स हमारे रॉकिट्स नीचे आ रहे हैं देखे यह हमारी rocket नीचे आरहे हैं, आप देख सकते हैं आपको मैं बड़ी इंट्रेस्टिंग बात बताता हूँ, यह देखें, rocket इंट्रेस्टिंग बात यह है, कि hot air balloon also work with the same principle आपने दिखाऊगा, hot air balloon उसके अंदर आग लगी होती है, वो वाले area जो है सारा lighter हो जाता है जिसकी वजा से hot air balloon fly कर रहा होता है, I hope you like this activity, इलम को लिखकर कैद कर लें